अब जैसे जैसे सरकार एक्शन मोड पर आ रही है, वैसे वैसे ही भ्रष्टाचारियों की सांसें फूलने लगी हैं और अब इसी कड़ी में नंबर लगना शुरू हो चुका है भ्रष्टाचारियों का। Ashok Gehlot जी के बेहद करीबी माने जाने वाले जेडीए के पूर्व प्रवर्तन प्रमुख raghuveer saini के खिलाफ भी एक ऐसा ही मामला दर्ज हुआ है और अब उनके खिलाफ किस तरह से कार्यवाही होगी और इसके साथ साथ और कितने खुलासे होने बाकी हैं, करेंगे इस मुद्दे पर चर्चा इस वीडियो में, इसलिए आखिर तक बने रहिएगा मेरे साथ। नमस्कार, मैं हूं चेतना शर्मा और आप देखना शुरू कर चुके हैं rajasthan samvad. तो पूर्व मुख्यमंत्री Ashok Gehlot के प्रियतम और भ्रष्टतम अधिकारी raghuveer saini के बुरे दिन शुरू हो चुके हैं। जी हाँ, सही सुना आपने। आपको बता दें कि गांधीनगर पुलिस स्टेशन में जेडीए के पूर्व प्रवर्तन प्रमुख raghuveer saini के और दूसरों के खिलाफ परिवार नंबर छियासी वर्षीय रेलवे के रिटायर्ड बुजुर्ग एच एस आडवाणी द्वारा दर्ज करवाया गया है। एच एस आडवाणी को रेलवे की आनंद विहार कॉलोनी जगतपुरा में 1988 में एक भूखंड ए चौदह आवंटित किया गया था, जिसका 2013 में तत्कालीन जोन उपायुक्त 9 जेडीए केसरलाल मीणा ने दोहरा जेडीए पट्टा जारी कर दिया, जिसे जेडीए आयुक्त शिखर अग्रवाल ने निरस्त भी कर दिया था। इस आदेश के विरुद्ध फर्जी पट्टा धारक जेडीए ट्रिब्यूनल गया, जहां माननीय जेडीए ट्रिब्यूनल ने जेडीए आयुक्त शिखर अग्रवाल के आदेश की पूरी की पूरी पुष्टि कर दी। जेडीए ट्रिब्यूनल ने आदेश को 10 मार्च 2022 को जारी किया था। इस आदेश की पालना के लिए उपायुक्त जोन 9 ने उपाय से प्रवर्तन शाखा जेडीए को आदेश भी दे दिए थे और प्रवर्तन शाखा ने माननीय जेडीए ट्रिब्यूनल और उपायुक्त जोन 9 के आदेशों की पालना की जगह उनके आदेशों के विपरीत जाकर आदेश जारी किया और फर्जी पट्टे को वैध बता दिया और कार्यवाही करने से इनकार कर दिया और उसी के अनुरूप दस्तावेज भी बना दिए। पिछली सरकार में raghuveer saini इतने ताकतवर थे कि उनके विरुद्ध परिवार दर्ज ही नहीं किया जा सका। अब छियासी वर्षीय बुजुर्ग आडवाणी ने कई घंटों की बड़ी मशक्कत के बाद गांधीनगर जयपुर थाने में raghuveer saini के खिलाफ परिवाद दर्ज किया है और उन्हें सफलता मिल गई है। अब इस मामले में क्या मोड़ आएगा ये तो आगे की कार्यवाही ही बता पाएगी, लेकिन जब आप कार्यवाही होगी तो उम्मीद है कि और भी कई नए खुलासे होने वाले हैं। और सहा सवाल यहाँ पर ये उठता है, और अब इस मामले में क्या मोड़ आएगा ये तो आगे की कार्यवाही ही बता पाएगी, लेकिन जब अब कार्यवाही होगी तो उम्मीद जताई जा रही है कि और भी नए खुलासे होने वाले हैं। और यहाँ पर एक सवाल जरूर उठता है कि ताकतवर लोगों के साथ रहकर भ्रष्टाचार करना बहुत ही आसान हो जाता है और इस तरह के छलावे दिन दहाड़े होते हैं। आप खुद प्रशासन के लोग ही इनमें लिप्त रहें तो आप न्याय और ईमानदारी की उम्मीद किससे करेंगे? आपकी क्या राय है इस सवाल पर कमेंट करके जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा ताकि ये न्याय की उम्मीद बहुत लोगों तक पहुंच सके, उन जिम्मेदार लोगों तक पहुंच सके जिन तक पहुंचना बेहद जरूरी है। नमस्कार। अब आपको मिल सकती है लाइव चैनल में काम करते हुए पत्रकारिता की डिग्री।
यूजीसी अप्रूव्ड यूनिवर्सिटी से मिलने वाली इस डिग्री के साथ आपको मिलेगा लाइव चैनल पर रिपोर्टिंग, एंकरिंग और प्रोडक्शन का काम करने का मौका।
काम करने के साथ सीखना और 70% प्रैक्टिकल और 30% थ्योरी के पैटर्न से सिखाते हुए आपको ये पूरा कोर्स करवाया जाएगा।
यही नहीं, यहाँ आपको इंडस्ट्री के हिसाब से ट्रेन करने के लिए आज तक जी न्यूज और कई चैनलों में काम करने।